तो यहां हम स्टार्ट कर रहे हैं कि अब आप देख सकते हैं कुएशन हमने डिस्कस कर लिए अब हम यहां देखते है इस पूरे पेपर का ब्रेकप के बाहला जी सेगमेंट में हमारे पेपर का ब्रेकप क्या था कि किस segment से कितने question आए और जो ये analysis आपका कहता है कि यहाँ पर आपके total number of question 100 थे maximum marks आपके 400 थे और उसका weight is obviously बात है 100% था तो किस paper में या पूरे paper में किस unit से कितने question है उसके सब topics से कितने question है और उनका क्या-क्या weight is था यह हम यहाँ पर detail में देखते है तो जैसे आप सबसे आदा देखेंगे कि number of question थे ecology से एक बहुत बड़ी unit है 12th का chapter आपके 11 questions थे और पूरे paper का 11% weight is carry कर रहे थे इकलौता एक ऐसा topic जो 11% weight is carry कर रहा है और यहाँ पर आप देखोगे कि हर segment से question है organism population थे 3 question थे 11 question थोड़ा आगे देखते हैं फिर वापिस अपन इस पर दुबारा आएंगे को discuss करने के लिए आगे बढ़ते है plant physiology से हम देखते हैं आपके पास में 8 question है और खास बात क्या है कि plant physiology में जितने भी unit है ना उन्होंने सारी units को cover किया है मतलब उन्होंने कोई segment छोड़ा नहीं है ऐसा नहीं हो सकता कि इस segment में ज्यादा question आ जाएंगे तो इसको छोड़ सकते हैं उन्होंने हर segment को यहां पर touch किया है और यह भी लगबग 8% weight is अपका carry कर रहा है पहला 11% था second आपको 8% है अब बात करते हैं तो अब बाया ठीक से आपके पास में आपके दो segment होते हैं application of biotechnology और process and principle of biotechnology तो यहां पर आप देखते हो कि बायर टेक्नलोजी से कितने questions है application of biotechnology से आपके पास में एक question है process and principle से आपके पास में 5 questions है फीक है यह repeat हो गया थोड़ा सा बट अगेन बायाटेक से आपके पास में 5-6 question आपको इस segment में देखने के लिए मिले तो मतलब आप यह समझ रहे हो कि ecosystem एक ecological unit है 11 question बायाटेक एक unit है 5-6 question मतलब आपके question का लगबग 15% तो इनी question से cover हो जाता है आगे बढ़ते हैं तो अब देखो जैसे आप आओगे अगें application वाले पार्ट से 4 question हमने पीछे देखे थे किते question थे 5 यहां ने देखा 4 यानी total biotech से number of question जो आपके पास आए है इस इस दा 9 in number and this is a very big number अकेले पूरे पेपर का 10% आपका इको लाजी का अवर कर रही है आगे देखते है इस ट्रॉक्चिल और इनीमल से आपके पास में यहां पर 7 question आए है अलग अलग segment में ठीक है मैं सदा कॉलम के question आए हमें कॉक्रोज का भी question यहां से मिला multiple questions हमको हां से मिले elatomy of flowering plants आपके पास 7 questions है reproduction से आपके पास 8 questions इसका अगेन breakdown है कि reproduction में sexual reproduction flowering plants से आपके पास 3 questions है reproductive health से आपके पास 2 question है human reproduction से आपके पास में 3 questions है यानि इन पूरे total weight is अगेन आपके पास में हो गया 8 तो यह जो ट्रेंड आपको दिख रहा है number of questions का जो हमने आपके लिए एक detailed analysis बनाया है यह समझने के लिए बनाया है कि हम किसी भी topic को या किसी भी unit को यह मान के नहीं कर सकते ही तो बहुत informative वेसे तो क्या आएगा या इससे हमेशे एक दो question यहाते है इसको ठीक है छोड़ भी सकते है हर segment से आपके पास question है और हर line से उन्होंने आपके लिए question बना के दे दिया है cell biology की बात करते हैं, cell biology से इकलोते हैं आपको 5 questions मिले cell cycle and division से आपके पास 4 questions थे and cell की definition से आपके पास में question था evolution से हम बात करते हैं तो आपके पास में 3 question है तो again देखो आपके 12 के सारे topic तो almost cover हो गया है ecology cover हो गया, biotech cover हो गया, origin evolution cover हो गया और reproduction cover हो गया अब जो food production और microbe वाला chapter बचा है उसकी भी होड़ी दिर में आप में बात कर लेंगे living world से हम आते हैं जो कि बहुत basic chapter है, एक छोटा सा 4 या 5 page का chapter है but इससे भी आपको जो मिले हैं वो 5 questions मिले, classification से आपको 5 questions मिले, biological classification से आपके बास में 5 questions है मतलब ये 2-2-3-3 pages के topic है NCRD में पर इनका weight है जितना heavy था इस बार के paper में आगे दिखते हैं, तो respiration in plants, ठीक है, respiration in plants है आपके बास में 3 questions थे, animal world में अगर हम आ जाते हैं तो animal kingdom या फिर पूरी animal physiology, इस से आपके बास में थे को physiology के हर topic से question है digestion absorption से question है, आपके बास में breathing exchange से question है, circulation से आपके बास में blood वाला questions था, ठीक है इन्होंने सब कुछ cover किया है, heart से आपको अकेले दो, तीन या चार question यहाँ पर चार question आपको देखने के लिए मिलें तो मतलब ऐसा था कि human physiology से तो बहुत ज़दा weight is नहीं आता, बस उसमें राइजेशन बढ़ देंगे तो काम हो जायागा नहीं हर किसी का बराबर weight is, हर आप chapter से आपको एक question मिल रहा है आगे देखते हैं, genetics की बात करते हैं, तो genetics में भी आपको question मिला था, अभी हमने autism वाला question देखा था, वो question आपके पास था और genetics की बात करते हैं, तो DNA के बारे में आपके पास question था, तो अगेन आपको दो या तीन question genetics से भी देखने के लिए मिले, microbe वाले पे आ जाते हैं, human health and disease पे, महाँ पर भी आपको global antibody वाल एक option था match the column में, एक आपको disease related सीधा question देखने के लिए मिला था, human health and disease में antibody और आपका artificial immunity और acquired immunity वाला questions था, मतलब ये कुछ common question है, और एक trend अगर आप यहाँ देखेंगे, तो उन्होंने एक topic को cover नहीं किया, मतलब एक topic से question नहीं दिया है, उस पूरे chapter के अलग-अलग segment से भी उन्होंने question दिया है, या तो entire question दिया है, या कहीं से option उठाए कि किसी और question में mix करके डाल दिया है, तो आप उसको multiple chapter में tag कर सकते हो, तो इस तरीके से उन्होंने पूरे chapter का complete coverage ले लिया, या तो एक question से या पिर एक question के option से इन्होंने cover कर लिया है, टिशू की आप बात करोगे, animal tissue से आपके पास भी questions है, epithelium वाले questions थे, cockroach वाला again question इसी से आजाता है, तो आपके पास में yes का भी टेस्ट था, again यह हमने already देख चुके हैं, जो 12th का एक topic आपका रह रहा था बस, strategies and enhancement of food production, महा से भी आपके पास एक question था, कि आपने देखा था, fortification वाला question भी यहां से आया था, आगे देखते हैं, तो biomolecules की बात करते हैं, biomolecules से standard question fix हैं, जो हमेशा आते हैं, आपको यहां पे दो question देखने को मिले, again genetics ही हम बात करते हैं, यह जो order है यह order आपको इस तरीके से बताया गया है, जब आप site को visit करेंगे, आपको detailed analysis मिलेगा और वहां पे आपको यह भी मिलेगा, हर question का origin क्या था, उसके लिए easy, moderate, tough की category क्या थी, तो यह category की according एक order set किया गया, इसका purpose यह है, कि हर chapter में से आपको complete weightage, हर chapter के हर page से आपको question यह, उसका option मिला है, तो इस बार का जो paper था, यह ब आपके पास paper में नहीं होता, आपके बाकी segment चूट जाएंगे, तो इस तरह से इस पूरे bio के paper की, अगर मैं बात करता हूँ, तो इस paper में मैं आपको यह बोलूँगा, कि जो 11th class के question थे, वो थे approximately 52, क्योंकि कुछ में mixed भी होते है, तो 11th थे option mix भी हो जाते है, तो हम 11th से जो question का weightage था, वो थे 52 and 12th से question का weightage था 48, और जो हमारा पुराना trend था, कि 60% bio 12th से आती है, तो you can see the difference, यहाँ पे more than 50% bio 11th की है, and less than 50% bio 12th की है, 52% 48%, तो लगबग आपका बराबर weightage हो गया, तो इस तरीके से आपको अब यह ध्यान रखना है, कि हमें depend नहीं होना है, कि BCB trend पर, because NTA अपना trend continuously change कर रहा है, question का pattern इस बार change था, AR डाल दिये, आशर सनन रीजन वाले question, language में कितने भी simple हो, पर पढ़ने में इतने lengthy होते हैं, कि automatically tough हो जाते है, तो इस तरीके से इस बार में बोलूँगा, कि बाया का paper अगर बहुत tough नहीं था, तो हम यह बोलेंगे, प बिना सोचे समझे या, ऐसा नहीं कि आदे खिंटे में paper बढ़ा दिया, इस तरीके का paper आपके पास नहीं था, तो अब जिनका paper था, वो अपना analysis देख सकते हैं, और जो इस analysis वीडियो को देख रहे हैं, जो भी study कर रहे हैं, जो आप exam देंगे, तो उनके लिए मेरा suggestion यहीं कि इस paper से समस्ते हुए हम ये समझें कि हमें को trend follow नहीं करना जो चाला आ रहा था, इस बार ये trend हो सकता है, अगली बार कोई और नया तरीके का trend आ जाया है, तो we should be ready for every situation, paper tough भी आ सकता है, बहुत easy भी आ सकता है, lengthy भी आ सकता है, one word भी आ सकता है, तो हम stick नहीं रहे हैं, कि हम हमें बहुत high-five पढ़ना है, हमें सिर्फ NCRD पढ़ना है, हमें एक decent balance मना के रखना है, because paper ऐसा ही आ रहा है, हर तरीके का mixture इस paper में आ रहा है, तो this was the complete analysis for the paper, and आप इसको understand करके, अपनी strategy प्लान कर सकते हो, कि अब आपको वाय में किस तरीके से approach लेनी है, तो इसी के साथ मैं ये बात खतम करूंगा, with this analysis, and all the best, thank you.